नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times, मैं आपके साथ दिदिति शर्मा। हमारी धरती पर प्राकृतिक सौंदर्य बिखरा पड़ा है. कहीं ऊंचे ऊंचे पहाड़ तो कहीं खूबसूरत झरने, नदी, घाटियां, झील, सागर, इनकी सब की सुंदरता बरबस ही मन को मोह लेती है. इन्हें देखने के लिए सैलानी देश विदेशों तक जाते हैं. खासकर झरनों को देखने का अपना एक अलग ही अहसास होता है, जहां ऊंची चोटियों से गिरता पानी तो कहीं जंगलों से होकर बहती सुंदर धारा. ऐसी ही एक जगह चीन में भी है जिसे अपनी सुंदरता के लिए पूरे एशिया में जाना जाता है. ये एक झरना है जो वाकई बेहद खूबसूरत है. अब आप सोचिए, जिस नज़ारे को देखने के लिए आप लाखों रुपए खर्च करके जाएं और आपको पता चले कि ये सब नकली है तो आपको कैसा लगेगा? कुछ ऐसा ही हुआ चीन के लोगों के साथ. चीन सारी दुनिया में नकली सामान बनाने के लिए प्रसिद्ध है. अब आलम तो ऐसा है कि चीन ने प्राकृतिक चीजों को भी नकली बनाना शुरू कर दिया. हाल के दिनों में इसी से जुड़ा एक वीडियो सामने आया है. एक चाइनीज ब्लॉगर ने झरने से जुड़ा रहस्य खोला है जिसने हर किसी को हैरान करके रख दिया. अब चीन के युताई वाटरफॉल को ही देख लीजिए, जिसे एशिया का सबसे ऊंचा झरना कहते हैं, जिसकी ऊंचाई तीन सौ चौदह मीटर है. इतनी ऊंचाई से जब यहाँ से पानी गिरता है तो यहाँ आने वालों को इसकी तारीफ करनी ही पड़ती है. यही कारण है कि इस जगह हर साल दुनिया भर से सैकड़ों सैलानी आते हैं. चलिए अब आपको बताते हैं क्या है झरने की सच्चाई. हाल के दिनों में जो ब्लॉगर का वीडियो वायरल हो रहा है उसमें इसने युताई वाटरफॉल की सच्चाई बताई है, जो दिखने में तो वाकई बड़ा खूबसूरत है, लेकिन ये इंसानों द्वारा बनाया गया एक झरना है. चीनी ब्लॉगर किसी तरह झरने के ऊपर तक पहुंच गया और उसने वहां जो देखा उसका वीडियो भी बना लिया, जो इंटरनेट की दुनिया में काफ़ी तेजी से वायरल हो रहा है. वीडियो में दिखाई दे रहा है कि किसी धातु के बड़े बड़े पाइप के जरिए झरने में पानी बहाया जा रहा है. इससे पता चलता है कि दुनिया की हर असली चीज ही खूबसूरत नहीं होती, बल्कि नकली खूबसूरती भी लोगों को लुभा सकती है. ऐसी तमाम बड़ी खबरों से बड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।